आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
निम्न में से दर्पण समभारिक हैं। पहला ऑप्शन हमारा दिया है, यहाँ पर देखिए दोस्तों बी लिखा है ना, बी मतलब बोरॉन, ठीक है, यहाँ बोरॉन का दिया है देखिए बारह पाँच है ना, या कार्बन दिया है बारह छः। दूसरा ऑप्शन हमारा दिया है यहाँ पर नाइट्रोजन, ये देखिए पंद्रह सात के, और ऑक्सीजन हमारा दिया है पंद्रह आठ। तीसरा यहाँ दिया है देखिए फ्लोरीन सत्रह नौ और ये नियॉन है ना सत्रह दस, और चौथा ऑप्शन ऑक्सीजन पंद्रह आठ और फ्लोरीन सत्रह नौ। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों ये सभी ये दो दो तत्वों के जोड़ी के रूप में यहाँ दिया है, तो ये क्या है दोस्तों समभारिक। समभारिक हम लोग किसको बोलते हैं दोस्तों, है ना, जब दो तत्वों का जो भार है दोस्तों, है ना, परमाणु भार समान होता है, है ना, दो तत्वों का परमाणु भार समान हो तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, समभारिक। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जितने भी ऑप्शन में तत्व दिए, देखिए ये ऊपर वाला जो रहता है दोस्तों ये क्या बताता है, परमाणु भार को। तो ये बारह बारह देखिए दोनों में दिया है, वैसे ही यहाँ भी पंद्रह पंद्रह है, सत्रह सत्रह, पंद्रह सत्रह, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा अलग दिया है दोस्तों, ठीक है, ठीक है दोस्तों। तो ये ऑप्शन तो ऐसे ही कट जा रहा है दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर बात हो रही है दर्पण समभारिक, ठीक है। दर्पण समभारिक कब होगा दोस्तों, जब जब दो समभारिक पदार्थों पदार्थ के प्रोटॉनों की संख्या और न्यूट्रॉनों की संख्या आपस में बदल जाते हैं, मतलब इंटरचेंज हो जाते हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये कहलाते हैं दर्पण समभारिक, दर्पण समभारिक कहलाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो हम लोग क्या है दोस्तों, अब देखती है सभी में ना ये चेक करते हैं दोस्तों। जैसे पहला बोरान है तो इसमें प्रोटॉनों की संख्या कितनी है दोस्तों, ये पांच है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पी मैं लिख देता हूँ ना दोस्तों। बोरान की अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों, बोरान के लिए हम लोग देख रहे हैं ना, तो यहाँ पी का मान कितना है, पांच, क्योंकि परमाणु क्रमांक ये दर्शाता है दोस्तों। परमाणु क्रमांक क्या होता है, प्रोटॉनों की संख्या या इलेक्ट्रॉनों की संख्या दोनों बराबर होती है, तो ये पांच है। अब न्यूट्रॉनों की संख्या निकालना है दोस्तों, तो क्या कर देते हैं, परमाणु भार में घटा देते हैं, तो बारह में पांच घटाएंगे कितना आया, सात पांच बारह, सात आ गया। वैसे अगर कार्बन के लिए देखते हैं तो P यहाँ पर छह है, ठीक है। न्यूट्रॉन निकालना तो कितना हो जाएगा, बारह में से छह घटा देंगे तो छह, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों प्रोटॉन संख्या पाँच है, ये सात है, यहाँ छः है, यहाँ छः निकल रहा है है ना। तो ये ऑप्शन तो नहीं होगा दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर परस्पर परिवर्तित नहीं हो रहे हैं ना, जैसे यहाँ पाँच था तो यहाँ सात है, तो इसमें सात हो जाना था, इसमें पाँच हो जाना था, तो ये नहीं है ऑप्शन, ठीक है। दूसरा ऑप्शन देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर देखिए एन है ना, न्यूट्रॉन के लिए प्रोटॉनों की संख्या कितना है, यहाँ सात है, ठीक है। न्यूट्रॉनों की संख्या यहाँ पर कितनी है, पंद्रह में सात घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, सात सात चौदह और ये आठ आ गया। वैसे ही ऑक्सीजन के लिए देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर प्रोटॉनों की संख्या कितनी है, आठ, और न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी है, पंद्रह में आठ घटा दे दिए, कितना आ जाएगा, सात, है ना दोस्तों। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर प्रोटॉनों की संख्या सात थी, न्यूट्रॉनों की संख्या आठ थी। अब इसमें देखिए प्रोटॉनों की संख्या आठ हो गई और इसमें न्यूट्रॉन हो गया, तो ये देखिए इस तरह से क्या हो गया दोस्तों, ये आपस में इंटरचेंज हो गया ना, तो ये हमारा कहलाएगा दोस्तों दर्पण समभारिक, ठीक है। तीसरा ऑप्शन भी चेक कर लेते हैं दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर फ्लोरीन दिया है, फ्लोरीन के लिए चेक करते हैं तो क्या मिल जाएगा, देखिए प्रोटॉन हमारा नौ है, न्यूट्रॉन कितना हो जाएगा, सत्रह में नौ घटा दीजिए, कितना आ जाएगा दोस्तों, आठ आ जाएगा, है ना, आठ आठ सोलह एक सत्रह। वैसी नियॉन के लिए देखते हैं तो प्रोटॉन की संख्या हमारी कितनी है, दस, और न्यूट्रॉन संख्या सत्रह में दस घटाएंगे सात, तो ये देखिए नहीं आ रहा है, और ये चौथा तो हमारा पहले ही कट गया दोस्तों। तो इस तरह से हमारा दूसरा ऑप्शन जो है ना, इसके लिए सही उत्तर है दोस्तों, ठीक है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।